गर में बेटी की साधी की चल रही रस्म के दवरान अग्यात काडो से लगी आग। साम बारात आई थी घर में साधी का रस्म निभाया जा रहा था तब ही गुरु आद दो पाहर जब बारातियों की भोजन की ब्योस्था कराई जा रही थी कि फूस के घर में पीछे से अग्यात काडो से आग लग गई घर के सभी ग्रहश्ती के सामानियूम टेंड देखते ही देखते जल कर राख हो गए मगरे मेहनत मजदूरी करके किसी तरह पैसाई कठा करके लड़की की साधी के सामान लाये थे कि अचानक सब कुछ अगनिकांड में जल कर राख हो गया परत्यक्स दर्सियों की अनुसार आग की लप्टें इतनी तेज थी कि घर की महलाएं देख कर चीख ने चिलाने लगी सोर मचाया तो आसपास के लोग दोड़े तब तक आग की लप्टे पूरे फोस के घर को अपने आगोस में ले लिया ग्रामिडू ने बाल्ते लेकर आग बुझाने की कोशिस की लेकिन थोड़ी देर में बेकाबू आग ने छपपर को जला कर रा है जल्द ही अहे तुक्सर साहेता राज दिला दी जाएगी